बच्चे स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो देखिए, आप लोग का बेसब्री से इंतज़ार था कि compartmental exam होगा कि नहीं। मैंने बोला था कि आज मैं आपको फाइनल खबर दे दूंगा, लेकिन अभी भी देखिए मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो आ, मैंने चेक किया, वैसा नहीं था। लेकिन हाँ, एग्ज़ाम का ऑफिशियल नोटिफिकेशन इसलिए नहीं दिया जा रहा है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से वो <clears throat> वो लोग भी व्यस्त तो है, है कि नहीं, व्यस्त है। आ, और अभी एग्ज़ाम का वो लोग बातें हो रही है एग्ज़ाम के बारे में, तो एग्ज़ाम रखा जाएगा। एग्ज़ाम तो देखिए जो रूल्स लागू किया गया है वो रूल्स कैसे तोड़ सकता है, ठीक है, वो नहीं टूटेगा। मतलब जो लागू कर दिया गया है वो चलेगा ही, आपका एग्ज़ाम होगा ही, ठीक है। यहाँ पे देखिए, यह आसाम कैरियर नेट है, ठीक है। यहाँ का एक आर्टिकल मैं दिखा रहा हूँ आपको, यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये रीचेकिंग जिसका करना है, जिस बंदे का एक मार्क या दो मार्क कम है लेटर पाने में, डिस्टेंशन पाने में, वो <clears throat> student rechecking के लिए भेजता है पेपर को, तो उसका रीचेकिंग स्टार्ट हो जा रहा है एट जून से, ठीक है। ये एक अच्छी न्यूज़ है जो आपको एट जून से रीचेकिंग ओपन हो रहा है। और compartmental की बात की जाए 2020 compartmental का, तो वो भी एग्ज़ाम रखा जाएगा। यहाँ पे ऐसा बोला नहीं है जो नहीं होगा, आपको बोला गया है वेटिंग करने के लिए, वेट कीजिए, आपको मिलेगा, होगा, ठीक है। और एक बात है जो कब होगा, देखिए मैं दिखा रहा हूँ जो एग्ज़ाम होगा कब, ठीक है बच्चे। तो यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देखिए, हाँ यहाँ पे देखिए एग्ज़ाम का डेट रखा जाएगा जुलाई के अंदर। मैं भी ये पहले से जानता था, अगर exam date रखेगा भी तो जुलाई ही रखेगा। और अगस्त के लास्ट में आपका, मान के चलिए अगस्त का लास्ट में आपका रिजल्ट मिल जाएगा। हम्म, रिजल्ट अगस्त के लास्ट में मिल जाएगा। ये compartmental की बात कर रहा हूँ मैं। और जो भी स्टूडेंट सोच रहे हैं कि नहीं होगा नहीं होगा, आप पढ़ाई जारी कर दीजिए भाई, रहने नहीं रहने से कोई मतलब नहीं है, पढ़ाई तो करना ही है ना। पढ़ाई अभी से शुरू, जो जो सब्जेक्ट फेल है अभी से शुरू कर दीजिए। यही नोटिफिकेशन है, इसी को मान के चलिए कि जुलाई में आपका एग्ज़ाम शुरू हो रहा है, आपको टाइम ही नहीं है, तो जून और जुलाई बहुत काफ़ी है, यही तो होगा ही। जून का पूरा आपको समय मिल गया, जुलाई का लास्ट वीक में एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा, अगस्त का फर्स्ट वीक में एग्ज़ाम खत्म हो जाएगा, अगस्त का ला, लास्ट वीक में रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा। क्या बड़ा बात है, है कि नहीं? इसी तरह होगा, किंतु बार बार बोल रहा हूँ, यही होगा जो मैं बोल रहा हूँ। और आपको अगर बिलीव नहीं हो रहा है तो मैं और आर्टिकल दिखाता हूँ, रुकिए थोड़ा, और आर्टिकल दिखा रहा हूँ। देखिए ये एक आर्टिकल था, <clears throat> यहाँ पे देखिएगा, SEBA will conduct the HLC examination, compartmental examination on May exam center where student appear in exam and reach on the exam center before the starting time. Here the student on have the fail a maximum of three subject. देखिए यहाँ पे मेंशन है मैंने बोल दिया था कि कौन सा आपको किसी स्टूडेंट का डाउट है तो आपको अभी भी बोल रहा हूँ मोर देन 170 मार्क आपका होना चाहिए और तीन सब्जेक्ट ही बैक होना चाहिए। अभी भी बोल रहा हूँ मोर देन 170 मार्क या 170 170 जिसका है वो भी बंदा दे सकता है 170 ज़्यादा है वो भी दे सकता है। और एक बात है जे बोल देना चाहता हूँ कि आपको तीन सब्जेक्ट ही बैक होना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा तीन सब्जेक्ट ही बैक होना पड़ेगा, वही compartmental दे सकेगा। और जिसका चार सब्जेक्ट बैक है, चार सब्जेक्ट बैक होने के बाद आपका मार्क 200 मोर देन 200 भी हो, आपका कोई फ़ायदा नहीं, आप फिर से पढ़ाई शुरू कर दीजिए, ठीक है। The board will be, अच्छा ये सब छोड़िए, यहाँ पे डेट अभी रखा नहीं गया, बोल रहा है रिलीज सुन, आपको रिलीज़ कर दिया जाएगा डेट टाइम टेबल। हाँ, compartmental की जो टाइम टेबल मैं पहले ही बोला था, उस आर्टिकल में भी बोला आपको टाइम टेबल दिया नहीं, लेकिन टाइम टेबल जुलाई ही होगा, ठीक है, जुलाई ही होगा। देखिए यहाँ पर भी दिया गया है स्टार्टिंग डेट अपडेट है, अपडेट सुन, अपडेट सुन, ठीक है, एंडिंग डेट भी अपडेट सुन, ये आपको मिल जाएगा, अपडेट है, ये होगा, लेकिन एग्ज़ाम होगा, हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम होगा, मैंने खबर लिया एग्ज़ाम होगा ही, ठीक है। आपको आर्टिकल भी पढ़ा, मैंने न्यूज़पेपर को भी निकाला, पर न्यूज़पेपर में भी वैसा वो लोग हंड्रेड परसेंट नहीं बोल सका है, ठीक है। तो बच्चे मैं आपको बता रहा हूँ, ये, ये तो देख ही रहे हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है असम का, ठीक है। आ, ये ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है, सॉरी, ऑफिशियल वेबसाइट में आ, गया था मैं, वहाँ पे वैसा कुछ नोटिफिकेशन था नहीं। <clears throat> ये ऑफिशियल, ये ऑफिशियल भी नहीं है नोटिफिकेशन, बट लेकिन एक बात है कि आपका एग्ज़ाम होगा, एक बात है कि आपका जो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम है वो होगा, ठीक है। और एक बोलना चाहता हूँ कि डेट भी मिल जाएगा आपको, कोई टेंशन नहीं है, डेट मिल जाएगा, डेट मिलेगा। और एक बात है जो मैं बोलना चाहता हूँ, मेरा एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया गया है, आप आ, जिन जिन को ट्यूशन पढ़ना है वो वहाँ पे कमेंट करें। और यहाँ पे तीन सब्जेक्ट को ज़्यादा गौर किया जाएगा, साइंस, सोशल और मैथ्स। अभी भी बोल रहा हूँ साइंस, सोशल और मैथ्स, ये तीन सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आपका कवर किया जाएगा। और जो क्वेश्चन दिया जाएगा वही एग्जाम में आपको उसी टाइप का क्वेश्चन आएगा, आपका टेस्ट भी लिया जाएगा यहीं से। तो आप वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप एक ग्रुप है, जिनको जिनको ज्वाइन करना है कमेंट कीजिएगा। और मेरा <clears throat> एक WhatsApp number है, मैं यहाँ पे दे दूँगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, तो आप वहाँ पे व्हाट्सएप कर सकते हैं, ठीक है। और आपको अगर पर्सनली ट्यूशन चाहिए तो फ़ोन कर सकते हैं मुझे, अगर ग्रुप में चाहिए सबके साथ पढ़िएगा, फ्री ट्यूशन चाहिए फिर भी होगा। तो आपको जो भी ट्यूशन चाहिए आप पर्सनली मुझसे बात कर सकते हैं, ठीक है। तो आप बात करने के लिए नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया जाएगा, वहाँ पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जिनका जिनका जो भी प्रॉब्लम है, compartmental exam बहुत ईजी होता है, पेपर भी इस बार ईजी रहेगा, ज़्यादा हार्ड लेवल रहेगा ही नहीं, ईजी पेपर रहेगा और रिपीटेशन ज़्यादा रहेगा, मतलब रिपीट क्वेश्चन ही दिया जाएगा। और क्या रिपीट रहेगा वो आपके बाद में बोल दिया जाएगा जो किस क्वेश्चन कैसे रिपीट करता है। मैं साइंस का एक पेपर डाला था compartmental का, वहाँ पे आपको अच्छी तरह एनालाइज किया था कि कौन सा क्वेश्चन कब रिपीट होता है और किस चैप्टर को ज़्यादा फोकस करना चाहिए, ठीक है। कल मैं एक लाइव वीडियो गया था, तो वो शायद वीडियो अपलोड हो नहीं पाया कुछ नेटवर्क की वजह से, तो वहाँ पे मैं अभी भी शायद है तो देख सकते हैं वहाँ पे मैं अच्छी तरह समझा दिया हूँ, ठीक है। तो लाइव आ भी सकता हूँ मैं, लेकिन आज नहीं आऊँगा लाइव, लेकिन आप लोग मुझे कांटेक्ट कर लीजिए। कांटेक्ट करने के बाद किसका क्या पेपर बेक हुआ है आप आराम से बोलिए, आपका ट्यूशन रखा जाएगा। मैं ग्रुप बनाना चाहता हूँ, मैथ्स का अलग, साइंस का अलग, सोशल का अलग, ठीक है, और आपको ट्यूशन कराया जाएगा, ठीक है। फ्री करना चाहते हैं तो फ्री भी होगा, फ्री वाला अलग बैच होगा। और एक बात है, आप यदि पेड करना चाहते हैं वो भी होगा, आपका इच्छा जैसे भी करना है, ठीक है। Bye bye.